Assalam u alikum, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हमने Mathematics Class 10th के चैप्टर नंबर 4 की एक्सरसाइज 4.3 सॉल्व करनी है। तो एक्सरसाइज 4.3 में हमने किस चीज़ के बारे में पढ़ना है? हमने पढ़ना है resolution of fraction when d of x consist of non repeated irreducible quadratic factors. इसमें अब हमने हम इस तरह की फ्रैक्शंस होंगी, उनको हमने Partial Fraction में रिजॉल्व करना है, जहाँ पे हमारा जो डिनोमिनेटर है डी ऑफ एक्स है वो non repeated irreducible quadratic factors होंगे, उसके अंदर इन्वॉल्व हो रहे होंगे। ठीक है, क्वाड्रेटिक इसमें इक्वेशन जो है वो यूज़ होनी है। If a quadratic factor हमारे पास रूल नंबर 3 है, पहले दो रूल्स हम पिछली दोनों एक्सरसाइज में कर चुके हैं, इसमें भी तकरीबन सेम ही मेथड है, बस थोड़ा सा हमने यहाँ पे चेंज लेकर आना है। If a quadratic factor a x square plus b x plus c, यहाँ पे quadratic factor आ गया। क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमें पता है क्या होती है, a x square plus b x plus c होती है, उसी को quadratic factor कहा है। जहाँ पे ए जो है वो जीरो के इक्वल नहीं होगा, a is not equal to zero, occurs once as a factor of d of x, यानी कि हमारे डिनोमिनेटर में ये जो quadratic factor है ये यूज़ होगा, ये वहाँ पे इन्वॉल्व होगा। तो the partial fraction is of the form, तो जहाँ पे ये चीज़ इन्वॉल्व आ जाए हो जाएगी हमारे पास quadratic factor, तो हम Partial Fraction किस फॉर्म में बनाएंगे, इस तरीके से बनाएंगे, a x plus b over a x square plus b x plus c. जो quadratic factor होगा उसको डिनोमिनेटर में लिखेंगे और ऊपर जो हम कांस्टेंट यूज़ करेंगे वो ए एक्स प्लस बी के फॉर्म में यूज़ करेंगे। पहले हम क्या यूज़ करते थे, सिंपल ए यूज़ कर लिया, बी सी ऐसे सेपरेट कांस्टेंट यूज़ करते थे, लेकिन जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन यूज़ होगी, quadratic factor यूज़ होगा जिसमें दो एक्स इन्वॉल्व हो रहे होंगे, तो हम अपना जो फैक्टर है वो इस फॉर्म में बनाएंगे, ए एक्स प्लस बी बना लेंगे या सी एक्स प्लस डी बना लेंगे, इस तरीके से बनाएंगे, where a and b are constant to be found. तो एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। एक्सरसाइज 4.3, resolve into partial fractions, question number 8, इसका हम करेंगे x square plus one over x cube plus one. अब x square plus one, x cube plus one हमारे पास जो इन्होंने इक्वेशन दी वो है, ठीक है। अब एक्स क्यूब प्लस वन को हम सिंप्लीफाई करते हैं। एक्स क्यूब प्लस वन का फार्मूला जो होता है x cube plus one cube, वो वाला हमने यहाँ पे फार्मूला ओपन कर दिया, तो x plus one x square minus x plus one आ गया हमारे पास, ठीक है। एक्स क्यूब प्लस वन में जब हमने a cube plus b cube वाला फार्मूला ओपन करते हैं तो हमारे पास ये वैल्यू आ गई। अब इसके हमने फैक्टर बनाने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम एक्स प्लस वन का बनाते हैं, a over x plus one. ये तो सिंपल हमारे पास जैसे हम पहले पिछली दोनों एक्सरसाइज में बनाते हैं फैक्टर उसी तरीके से। अब ये जो है ये quadratic factor है, ठीक है, ये a x square plus b x plus c की फॉर्म में हमारे पास ये quadratic factor है, तो इसको हमने इस तरीके से Partial Fraction में लिखना है, b x plus c over x square minus x plus one. तो हमारे पास दो किस्म के फैक्टर बन गए।
ये हमारे पास इक्वेशन वन आ गई। अब इक्वेशन वन को सॉल्व करते हैं multiplying by x plus one x square minus x plus one we get हमने इस इक्वेशन को, ये दोनों जो नीचे वाली वैल्यूज़ आई हैं, हमारे डिनोमिनेटर की वैल्यूज़ हैं, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे अपनी पूरी इक्वेशन को, ठीक है? एक्स स्क्वायर प्लस वन के साथ जब हम एक्स प्लस वन और x square minus x plus one को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस वन रह जाएगा। और जब इस तरफ ए के साथ हम इन दोनों फैक्टर्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो ए के नीचे एक्स प्लस वन है, उसके साथ एक्स प्लस वन वाली चीज़ कैंसिल हो जाएगी, तो ए के साथ हम x square minus x plus one को मल्टीप्लाई करके लिख देंगे। बी एक्स प्लस सी के साथ जब हमने एक्स प्लस वन और x square minus x plus one को मल्टीप्लाई किया तो बी एक्स प्लस सी के नीचे x square minus x plus one वाली टर्म है, उसके साथ वो टर्म कैंसिल हो जाएगी, तो बी एक्स प्लस सी के साथ एक्स प्लस वन मल्टीप्लाई करके लिख देंगे। इस तरीके से हमारे पास ये इक्वेशन नंबर टू आ जाएगी। अब इक्वेशन नंबर टू को एक स्टेप हम और सिंप्लीफाई करते हैं। एक्स स्क्वायर प्लस वन वैसे रहा, ए के साथ जो वैल्यू है ये x square minus x plus one वैसे ही है। अब b x plus c x plus one जो है इसको हमने सॉल्व किया। बी एक्स को पहले एक्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं फिर वन के साथ, तो हमारे पास आ जाएगा b x square plus b x. उसमें से हमने बी को कॉमन ले लिया तो हमारे पास एक्स स्क्वायर प्लस एक्स वाली टर्म आ गई। और फिर नेक्स्ट हमने सी को इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो c into x plus one आ गया हमारे पास। अब ये हमारे पास इक्वेशन नंबर थ्री आ गई। अब हमने क्या करना है, हमें क्वेश्चन में से एक एक्स की वैल्यू तो मिल रही है। क्वेश्चन में से कैसे मिल रही है, हमारे पास एक्स प्लस वन का फैक्टर है, एक्स प्लस वन में से हम एक्स की वैल्यू ले सकते हैं, x plus one is equal to zero and x is equal to हमारे पास आ जाएगा माइनस वन। वो जो वैल्यू आई है put x is equal to minus one in equation two, हमने अपने इस इक्वेशन टू में ये एक्स माइनस वन पुट कर दिया। यहाँ पे आ गया माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पे हम माइनस वन पुट कर देते हैं। ए इंटू माइनस वन का square minus into minus one plus one, b into minus one plus c minus one plus one. जहाँ पे माइनस वन प्लस वन वाले टर्म है वो जीरो होगी, जिसकी वजह से बी और सी वाले टर्म्स भी हमारे पास जीरो होगी। यहाँ पे क्या करते हैं, माइनस वन का स्क्वायर वन है, माइनस माइनस ये मल्टीप्लाई होकर हमारे पास ये भी प्लस वन आ गया और ये भी प्लस वन, ये तीनों जब वन ऐड करते हैं तो हमारे पास आ जाता है थ्री ए और इस तरफ आ गया टू। ए की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, इस थ्री को इधर जाकर हम डिवाइड कर देते हैं तो ए की वैल्यू हमारे पास आ गई टू बाई थ्री। अब ए की वैल्यू आ गई है हमारे पास, एक्स की ए की वैल्यू थी क्वेश्चन में से जो हमने यूज़ कर ली। अब नेक्स्ट स्टेप में हम कोफिशिएंट को कंपेयर करके वैल्यूज निकालेंगे। Now comparing coefficients of equation three, हम इक्वेशन थ्री यूज़ करते हैं कोफिशिएंट को कंपेयर करने के लिए। तो एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट कंपेयर करते हैं, ठीक है। एक्स स्क्वायर के हम अगर हम कोफिशिएंट कंपेयर करते हैं तो हमारे पास इस तरफ से आती है वन वैल्यू, क्योंकि यहाँ पे एक्स स्क्वायर की एक वैल्यू है, और इस तरफ से एक्स स्क्वायर की दो वैल्यूज आ रही हैं, ए के साथ भी एक्स स्क्वायर इन्वॉल्व है और बी के साथ भी एक्स स्क्वायर इन्वॉल्व है। तो इस तरफ से ए प्लस बी आ गया और इस तरफ से वन, तो a plus b is equal to one लिख सकते हैं। ए की वैल्यू हमें पता है तो हम यहाँ से बी की वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। ए की वैल्यू हमने पुट कर दी two by three plus b is equal to one है, बी की वैल्यू हमें चाहिए तो हम टू बाई थ्री को इस तरफ जाके वन में से सब्ट्रैक्ट कर देंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये ऐड हो रहा है, जब इज इक्वल टू की दूसरी तरफ जाएगा तो हम इसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। थ्री वन के साथ मल्टीप्लाई होकर थ्री हो गया और हमने यहाँ पे नीचे थ्री लिख दिया as LCM and three minus two over three हमारे पास ये आ गया, ठीक है। थ्री माइनस टू किया तो हमारे पास वन आ गया।
और नीचे था थ्री, तो हमारे पास बी की वैल्यू क्या आ गई, वन ओवर थ्री। ए और बी दोनों की वैल्यूज आ गई है। नेक्स्ट स्टेप, अब हमने सी की वैल्यू निकालनी है। सी की वैल्यूज के लिए अब अगर हम इस तरफ से कंपेयर करते हैं नेक्स्ट टर्म को, नेक्स्ट टर्म अगर हम कंपेयर करते हैं हमारे पास इक्वेशन आती है A plus C is equal to one. अगर हम कांस्टेंट को कंपेयर करते हैं, ठीक है, पहले हमने एक्स के को कंपेयर किया, अब हम कांस्टेंट को कंपेयर करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, कांस्टेंट वन जो है, एक यहाँ कांस्टेंट है ए के साथ और एक कांस्टेंट है जो सी के साथ वन, ठीक है, यहाँ से हमारे पास ए प्लस सी आ जाएगा और इस तरफ से जो वन कांस्टेंट है ये आ जाएगा। तो हम, हम, हम अगर कांस्टेंट को कंपेयर करते हैं तो हमारे पास क्या आती है values, A plus C is equal to one. अब अगेन हमें ए की वैल्यू पता है टू बाई थ्री, तो उसको हम यहाँ पे पुट करेंगे और सी की वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो C is equal to one minus two by three हो जाएगा। सी इज इक्वल टू हमारे पास three minus two by three करके वन बाई थ्री आ गया। सी की वैल्यू भी आ गई है। अब हमने ये तीनों वैल्यूज़ ए बी सी के अपनी क्वेश्चन नंबर वन में पुट कर देनी है। क्वेश्चन नंबर वन थी हमारे पास ये वाली, A over X plus one plus B X plus C over X square minus X plus one. यहाँ ए बी सी की वैल्यूज पुट कर देते हैं। ए की वैल्यू है हमारे पास टू बाई थ्री और सी और बी की वैल्यूज है one by three, one by three, ठीक है, पुट कर दी यहाँ पे ए की जगह two by three over X plus one और इधर one by three X plus one by three X square minus X plus one, ठीक है। अब ये टू बाई थ्री है, ठीक, two by three over X plus one आ गया और इसको हम थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। थ्री है दोनों के, दोनों वैल्यूज़ में हमारे पास डिनोमिनेटर थ्री है तो हम कॉमन में एज अ कॉमन लिख सकते हैं, थ्री लिख दिया। ऊपर यहाँ पे हमारे पास एक्स है और यहाँ पे हमारे पास वन है, दोनों ऐड हो रहे हैं, डिनोमिनेटर सेम है तो एज इट इज़ हम इसको ऐसे लिख देंगे X plus one over three और यहाँ से आ गया टू ओवर थ्री। अब ये जो टू ओवर थ्री है ये थ्री इस टू से डिवाइड हो रहा है तो हम इसको नेक्स्ट आगे हम नेक्स्ट स्टेप में लिख सकते हैं एक्स प्लस वन के साथ, क्योंकि वो भी चीज़ डिवाइड हो रही है तो हम इसको लिख देंगे two over three X plus one. ये वाला थ्री भी यहाँ नीचे इस इक्वेशन के साथ आ जाएगा X square minus X plus one के साथ। तो हमारे पास आंसर क्या आएगा, X square plus one X three X cube plus one की जब Partialfractions हमारे पास आई वो है two over three X plus one plus X plus one over three X square minus X plus one. इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे इस तरीके के जो हमारे पास फ्रैक्शन होगी जहाँ पे डिनोमिनेटर में हमारे पास quadratic factor इन्वॉल्व होगा, उसको हम इस थोड़ा सा चेंज तरीके।